हरियाणा में करनाल के सेक्टर 12 स्थित हुड्डा ग्राउंड में आज भगवान परशुराम महाकुंभ राज्य स्तरीय समारोह का आयोजन किया गया। समारोह में प्रदेश भर से हज़ारों लोग पहुँचे। इस दौरान मंच से मुख्यमंत्री ने कहा कि आज तक हरियाणा में इस तरह के कार्यक्रम पहले कभी नहीं हुए। मुख्यमंत्री ने कहा कि ब्राह्मण समाज वो है जो ब्रह्म को जानता है, लोगों को शिक्षित करता है, समाज को दिशा दिखाता है।
मेरा सौभाग्य है कि आज भगवान परशुराम जी का यादगार दिवस, जो बताया जा रहा है कि हरियाणा बनने के बाद इस प्रकार का कार्यक्रम कभी प्रदेश में नहीं हुआ, जिस ब्राह्मण समाज के युवा पीढ़ी ने आज इस कार्यक्रम को सफल किया है। हजारों की संख्या में पूरे प्रदेश से जो आज लोग आए हैं, मैं उनका विशेष तौर पर अभिनंदन करना चाहता हूं, क्योंकि आज का युवा कल को प्रदेश, देश, दुनिया सब में अपना नाम करने वाला है। अपने देश का नाम सब जगह ऊंचा करने का काम हमारा आज का युवा करेगा। तो मैं इस समय पर जो कार्यक्रम है भगवान परशु, परशुराम जी के यादगार के दिवस पर मैं उनको नमन करता हूं, क्योंकि वो भगवान के नाम से इसलिए हम जानते हैं कि वो ब्रह्म ज्ञानी थे, बहुत विद्वान थे, शस्त्र में भी विद्वान थे, शास्त्र की कला भी उनके पास थी, और अपने विचार के साथ अगर किसी का तालमेल न खाए, अगर किसी के ऊपर अन्याय हो रहा है तो अन्याय के विरुद्ध अपना हथियार उठाने में उन्होंने कभी भी संकोच नहीं किया। बड़े से बड़ा उन्होंने ऐसा कर्म कर डाला जो आज हमारे लिए आदर्श के रूप में, सिद्धांत के रूप में जिसको हम अपना सकते हैं। तो ऐसे अवसर पर मैं उस महान प्रक्रमी, तेजस्वी और गरीबों के उद्धारक भगवान परशुराम जी को अपनी ओर से, हरियाणा सरकार की ओर से, हरियाणा की जनता की ओर से नमन करता हूं। भाइयों बहनों, अपनी परंपरा संत समाज की रही है। बहुत महात्मा लोग ऐसे आए हैं जिन्होंने हमको विचार दिया, शिक्षा दी, संस्कार दिया, रहने सहने की कला सिखाई, एक सुखी जीवन कैसे बने, शांत प्रिय माहौल कैसे रहे, इसके लिए समाज की बुराइयों को दूर करने का काम सबने किया। सरकारें तो अपना विकास के काम में अपना लगी रहती हैं, इतना पैसा यहां से आएगा, इतना यहां चले जाएगा, ये सड़कें बन जाएंगे, स्कूल बन जाएंगे, अस्पताल बन जाएंगे, ये रेलगाड़ी बन जाएगी, ये जहाज बन जाएंगे, लेकिन समाज को एक वातावरण देना, अच्छे विचारों का वातावरण देना, ये संत महापुरुषों का काम होता है। हमने विचार किया कैसे संतों महापुरुषों के भी याद करने के कार्यक्रम, उनकी जयंतियां, उनके प्रकाशोत्सव, ये दिन मनाए जाएं। इस बात की खुशी है कि जो ब्राह्मण समाज है भगवान परशुराम जी के चिन्हों पर चलने वाला, जैसे कहा कि एक जन्म और जाति से पहचान नहीं होती है ब्राह्मण समाज की। ब्राह्मण समाज जैसा एक शब्द का अर्थ अगर निकाला जाए, ब्रह्म जानाति ब्राह्मण, जो ब्रह्म को जानता है वो ब्राह्मण है, जो भगवान के दर्शन करा सके वो ब्राह्मण है। ब्राह्मण को ज्ञान है, ज्ञान भक्ति भाव वो सिखाता है, सदाचार वो सिखाता है, शिक्षित वो करता है, कुशलता वो सिखाता है। बहुत से ऐसे गुण होते हैं व्यक्ति के, उन गुणों को आगे बढ़ाने के लिए और समाज को एक दिशा देने का काम ये हमारा समाज करता है। और हाँ, अन्याय के साथ लड़ाई का काम भी भगवान परशुराम जी की सोच की देन है।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।